Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे first year chemistry को। First year chemistry के अंदर सिंध बोर्ड के अंदर जो फर्स्ट चैप्टर है हमारा stoichiometry, आज इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और आज हमारा पहला लेक्चर है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम stoichiometry की जो डेफिनेशन है उसको डिस्कस करेंगे। वर्ड जो stoichiometry है ये दो वर्ड से मिलकर बना है। सबसे पहला वर्ड है स्टाइकियोन, दूसरा है मेट्रॉन। स्टाइकियोन का मतलब है एलिमेंट्स और मेट्रॉन का मतलब है मेजरमेंट। तो एलिमेंट्स की मेजरमेंट ये हम करते हैं stoichiometry के अंदर। एक्चुअली इसकी डेफिनेशन के अंदर हमें सही से समझ में आएगा। The study of quantitative relationship between reactant and product in a chemical reaction using balanced chemical equation. हम इसके अंदर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की क्वांटिटेटिव स्टडी करते हैं। क्वांटिटेटिव स्टडी का मतलब ये है कि एक क्वांटिटी के बढ़ने या घटने से दूसरी क्वांटिटी पे क्या फ़र्क पड़ता है और एक क्वांटिटी के बढ़ने या घटने से दूसरी क्वांटिटी पे क्या असर पड़ता है, ये इसे हम क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप कहते हैं। तो ये दो क्वांटिटीज़ एक दूसरे से रिलेशन में होंगी तभी जाके एक दूसरे पे डिफरेंस आएगा एक दूसरे की चेंजिंग में। तो अब क्या है, यहाँ पर हमारे पास केमिकल रिएक्शंस हैं। chemistry के अंदर हम केमिकल रिएक्शंस को पढ़ते हैं और इन रिएक्शंस के अंदर दो चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। सबसे पहले वो स्पीशीज़, वो चीज़ें जो आपस में रिएक्ट करती हैं और जिसकी वजह से एक नई चीज़ें बनती हैं। तो जो जो चीज़ें रिएक्ट करती हैं उन्हें हम रिएक्टेंट्स कहते हैं और जो चीज़ें बनती हैं रिएक्शन के बाद उन्हें हम प्रोडक्ट्स कहते हैं। अब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच का जो ताल्लुक है, कितने रिएक्टेंट्स कितने प्रोडक्ट्स बनाते हैं, ये सारा कुछ हम stoichiometry के अंदर डिस्कस करते हैं। इस stoichiometry के अंदर ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। तो इन एक तरह का हिसाब किताब होगा इसके अंदर केमिकल रिएक्शंस का, और इसे इसमें हम बैलेंस केमिकल इक्वेशंस को यूज़ करेंगे। तो ये हमारे पास हो गई डेफिनेशन। उसके बाद हम आगे आते हैं। Stoichiometry tell us about how what amount of reacting species are we required to consume uh, get the desired amount of product. तो हमारे पास stoichiometry हमें ये बताता है कि हमें एक डिज़ायर्ड अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट चाहिए, मतलब जितना प्रोडक्ट हम चाहते हैं उतना प्रोडक्ट अगर हमें चाहिए तो हमें कितने रिएक्टेंट लगाने होंगे, कितने रिएक्टेंट स्पीशीज़ का अमाउंट लगाना होगा। तो ये हमें stoichiometry से पता चलता है। सपोज़ यहाँ पर हमारे पास एक रिएक्शन है, एक है इसके अंदर हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, ये दो गैसेज हैं जो आपस में रिएक्ट कर रही हैं और यहाँ पर वाटर बन रहा है।
तो यहाँ पर हमारे पास ये मोल्स लिखे हैं, दो मोल्स हाइड्रोजन के हैं और हमारे पास ऑक्सीजन का वन मोल है। ये दोनों जब रिएक्ट कर रहे हैं तो दो मोल वाटर के बन रहे हैं। अब यहाँ पर बताया गया है कि stoichiometry से हमें पता चलता है कि डिज़ायर्ड अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट के लिए हमें कितने रिएक्टेंट्स चाहिए। तो सपोज़ हमें यहाँ पर आठ मोल चाहिए वाटर के, तो अगर हमें आठ मोल वाटर के चाहिए तो हमें कितने रिएक्टेंट्स लगाने होंगे, ये हमें पता चलता है stoichiometry की वजह से। और ये हम कैलकुलेट भी करना सीखेंगे stoichiometry के अंदर। जब हम इसकी कैलकुलेशंस के अंदर आएंगे तो हमें इस इन रिएक्शंस के अंदर कितना रिएक्ट प्रोडक्ट जो है वो कितने रिएक्टेंट से बन रहा है और कितना आ, कितने रिएक्टेंट्स लगाने होंगे इतने प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। तो ये सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे अगली वीडियोस में, कैलकुलेशंस में। तो अभी हम आते हैं एक टॉपिक पे। अगला टॉपिक है Mole and Avogadro's number. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से सुनिएगा। हमें सबसे पहले मोल की डेफिनेशन को देखना है। मोल क्या है? Gram atomic mass, gram molecular mass और gram formula mass of any substance which contain 6.02 into ten power twenty three particles is called a mole. एक मोल क्या है? एक क्वांटिटी है, एक नंबर है जिसकी वैल्यू है 6.02 into ten power twenty three. एक मोल के अंदर हमारे पास ये एक मोल क्या है? क्वांटिटी है। जैसे हमारे पास एक डज़न, डज़न क्या है? क्वांटिटी है जिसके अंदर बारह नंबर्स आते हैं। अगर हम एक डज़न अंडे का लेते हैं तो उसके अंदर बारह अंडे आते हैं। वैसे मोल क्या है? एक क्वांटिटी है जिसके अंदर six point zero two into ten power twenty three particles आते हैं। अगर हम एक मोल एटम्स का लेते हैं तो उसके अंदर six point zero two into ten power twenty three atoms होते हैं। अगर हम एक मोल मॉलिक्यूल्स का लेते हैं तो उसके अंदर six point zero two into ten ten to the power twenty three molecules होते हैं। अगर हम एक मोल कंपाउंड्स का लेते हैं तो उसके अंदर इतना नंबर जो है, इतने कंपाउंड्स होते हैं। तो ये एक मोल क्या है? क्वांटिटी है। अब ये इस डेफिनेशन का क्या, इसको हम अंडरस्टैंड करते हैं अच्छे से। सबसे पहले हम आते हैं शुरुआती कहानी से, जिसके अंदर हमें एटम का मास पता होना लाजमी है। तो सबसे पहले एटम का मास कैसे हमें नापना है। हम जब भी इस दुनिया की बात करते हैं तो इसके अंदर हमें बड़े बड़े जो है वो मॉलिक्यूल्स, कंपाउंड्स और दूसरे सब्सटेंस मिलते हैं और उन्हें हम नापते हैं। उनका जो मास है वो हम ग्राम्स में और किलोग्राम्स में मापते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास एटम्स आ रहे हैं। एटम्स बहुत ही छोटे पार्टिकल्स हैं, इन्हें नापने के लिए हमें बहुत ही छोटा यूनिट्स चाहिए और वो छोटा यूनिट हमारे पास मौजूद नहीं है। ऐसा कोई भी बैलेंस नहीं है जिससे हम एटम्स को नाप सकें। तो इसीलिए साइंटिस्ट ने इनका जो मास है वो नापने के लिए एक ट्रिक यूज़ की। अब कैसे, यहाँ पर एक एटम है, कार्बन का एटम है। कार्बन के एटम का जो एटॉमिक नंबर है वो है सिक्स। तो इसका मतलब ये है कि कार्बन के एटम के अंदर सिक्स प्रोटॉन है, सिक्स न्यूट्रॉन है और सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं।
अब इलेक्ट्रॉन्स का मास बहुत ही छोटा होता है तो ये एटम्स के अंदर काउंट नहीं किया जाता क्योंकि इनका मास बहुत ही छोटा होता है और अगर ये लाखों इलेक्ट्रॉन्स भी मिल जाएं तो एक या दो प्रोटॉन्स का ही मास बना सकते हैं। तो इसीलिए इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स एटम के अंदर होते भी नहीं हैं, तो इसीलिए इन दो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास जो है वो एटम के अंदर काउंट किया जाता है। अब इनका मा-, मास कैसे काउंट किया जाता है और इनका मास कैसे नापा जाता है, सबसे पहले जो प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है इन दोनों का मास है सिमिलर। अब इनका मास क्या है, one point six seven into ten power twenty three, minus twenty three gram, मतलब एक ग्राम का भी ten to the power minus twenty three जो हिस्सा है वो एक प्रोटॉन का मास है। तो मतलब बहुत ही छोटा मास है, एक ग्राम भी नहीं आ रहा इसमें अंदर, ten to the power twenty three जो है वो ग्राम आ रहे हैं। तो इस पूरे यूनिट को जो है वो साइंटिस्ट ने नाम दिया कि इसे हम वन ए एम यू के बराबर समझते हैं। ए एम यू क्या है, एटॉमिक मास यूनिट। तो ये एटम का, एटम के मास का एक यूनिट यहाँ पर क्रिएट किया गया और उसकी वैल्यू थी one point six seven into ten power minus twenty four gram. तो अब यहाँ पर वन ए एम यू बन गया, मतलब ये एक प्रोटॉन की वैल्यू है वन ए एम यू या फिर one multiply by one point six seven into ten power twenty three. तो ये एक प्रोटॉन के मास की वैल्यू है। अब यहाँ पर हमारे पास जो एटॉमिक मास होता है उसका फार्मूला क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के नंबर को हम दोनों को प्लस करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है प्रोटॉन सिक्स हैं कार्बन के एटम में और न्यूट्रॉन भी सिक्स हैं, तो यहाँ पर टोटल सिक्स और सिक्स ए एम यू मिलाकर हमें ट्वेल्व ए एम यू जो है वो कार्बन का मास मिल जाता है। तो ट्वेल्व ए एम यू कार्बन का एटम का मास है। अब ए एम यू का मतलब क्या है, one point six seven into ten power minus twenty four grams. तो अगर हम ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर दें one point six seven into ten power minus twenty four grams, तो ये हमारे पास जो है मास जो हमें मिलेगा ये एक कार्बन के एटम का मास होगा वो ग्राम्स में। यहाँ पर हमारे पास जो मास है ये ए एम यू में है, जबकि हम अगर इस नंबर से इस बारह को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें जो नंबर मिलेगा यहाँ पर वो हमें कार्बन के एटम का मास मिलेगा ग्राम्स में। तो यहाँ पर हमारे पास ऐसे हमें एटम्स का मास जो है वो कैलकुलेट किया गया बहुत साइंटिस्ट के दौरान। तो अब यहाँ पर मोल का कॉन्सेप्ट कैसे आया? साइंटिस्ट जो है वो छोटे-छोटे एटम्स को तो नाप सकते थे, अब यहाँ पर बड़े-बड़े जो मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं जिसके अंदर बहुत सारे एटम्स हैं उनको नापने के लिए साइंटिस्ट को एक बड़ा यूनिट चाहिए था। तो इसीलिए यहाँ पर मोल जो है वो साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया। तो अब यहाँ पर कार्बन के वन एटम की जो मास है वो है बारह A M U, twelve A M U. अब हमें क्या करना है, कार्बन के एक मोल की जो है वो मास निकालते हैं, तो उससे हमें जो है वो ज़्यादा क्लियरली अंडरस्टूड हो जाएगा। एक मोल के अंदर कितने एटम्स होते हैं ये तो हमें पता है कि six point zero two into ten power ट्वेंटी फोर पार्टिकल्स या फिर ट्वेंटी फोर एटम्स होते हैं एक मोल के अंदर। तो अगर कार्बन एक एटम है और हम एक एटम का मोल ले रहे हैं तो इसके अंदर six point zero two into ten power twenty three atoms होंगे। तो यहाँ पर इसके अंदर एटम्स हैं। एक कार्बन का एक मोल ले रहे हैं तो उसके अंदर six point zero two into ten power twenty three carbon atoms हैं। अब इसके अंदर इतने कार्बन एटम्स का मास कितना होगा ये हमें कैलकुलेट करना है। एक कार्बन एटम का मास हमें पता है, एक कार्बन एटम का मास है बारह ए एम यू, जबकि six point zero two into ten power twenty three carbon atoms का मास कितना होगा ये हमें अब कैलकुलेट करना है। अब ये हम कैलकुलेट क्यों कर रहे हैं, इतनी हमें क्या ज़रूरत है कि हम एक मोल की जो है वो पूरे इतने सारे एटम्स का मास फाइंड करें, ये हमें क्या ज़रूरत है। तो इसी के अंदर मोल का जो है वो राज रखा हुआ है। साइंटिस्ट को मोल यूज़ करना इजी क्यों लगा वो आगे आपको समझ में आने वाला है। तो mass of one carbon atom is twelve A M U, जबकि mass of six point zero two into ten power twenty three carbon atoms का मास कितना होगा। तो इतने कार्बन एटम्स हैं, एक कार्बन एटम का मास है ट्वेल्व ए एम यू, तो हम ट्वेल्व को six point zero two into ten power twenty three carbon atom से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मास मिल जाएगा आ, का, इतने कार्बन एटम्स का। तो हमारे पास six point zero two into ten power twenty three carbon atoms हैं, इनको हम इस इसको हमने मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व से तो हमें ट्वेल्व कार्बन एटम्स का मास मिलेगा। और हमें मास जो है ये ग्राम्स में चाहिए, तो ए एम यू को हटाकर हमें ग्राम्स में मास चाहिए। तो एक ए एम यू की वैल्यू कितनी है, one point six seven into ten power minus twenty four. तो माइनस ट्वेंटी फोर ये हमारे पास एक प्रोटॉन की जो है वो मास होता है। तो प्रोटॉन के मास से ही हमने स्टार्ट किया था, एक ए एम यू की भी वैल्यू यही होती है। तो इसको हमने ए एम यू की जगह इस, इसको मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू आ रही है, इस ट्वेल्व को हटाकर इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो वन ग्राम आ रही है। तो इसकी जो मल्टीप्लाई अगर आप करके देखेंगे तो इसके जो आंसर आएगा वो वन ग्राम है। और वन ग्राम को अगर हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास इसका जो आंसर आ रहा है वो ट्वेल्व ग्राम्स। तो एक कार्बन एटम की जो वैल्यू थी, एक कार्बन एटम का जो मास था वो ट्वेल्व ए एम यू था, जबकि एक मोल कार्बन एटम का जो मास है वो है ट्वेल्व ग्राम्स। तो हमें ग्राम्स के अंदर एक कार्बन एटम की जो मास है वो हमें ग्राम्स के अंदर मिल गया। तो अब हमें पता चल रहा है, एक हमें इस बात समझ में आ रही है कि जब हम कार्बन कार्बन के एटम्स का 12 ग्राम अगर हम कार्बन के एटम्स ले रहे हैं तो इसका मतलब है वो वन मोल होगा, और वन मोल होगा तो उसके अंदर कितने कार्बन एटम्स होंगे, six point zero two into ten power twenty three carbon atoms होंगे। तो इससे हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बात समझ में आ गई कि एक जो मोल है वो साइंटिस्ट इसलिए यूज़ करते हैं ताकि वो मास को ग्राम्स में उठा सकें और ग्राम्स में मास मेयर करना बहुत ही इजी होता है। तो इसके अंदर अगर कार्बन के एटम्स हम ले रहे हैं तो 12 ग्राम अगर हम लेंगे तो वन मोल उसका बन जाता है। तो एक मोल कार्बन एटम्स के अंदर जो है वो 12 ग्राम्स हैं और इसके अंदर कार्बन एटम के नंबर कितने हैं, इसके अंदर six point zero two into ten power twenty three atoms हैं। तो एक मोल के अंदर कितने एटम्स हैं, six point zero two into ten power twenty three atoms हैं और इसका मास कितना है, 12 ग्राम है। तो ये सिर्फ कार्बन के लिए है, लेकिन अगर हमें किसी और आ, किसी और एटम का अगर मास चाहिए होगा, किसी और एटम के वन मोल का मास चाहिए होगा तो हम कैसे निकालेंगे? तो यहाँ पर बहुत ही इजी है दूसरे किसी एटम का भी मास निकालना, एक मोल का मास निकालना भी बहुत इजी है। कैसे? देखिए यहाँ पर हमने जब कार्बन के एटम का मास निकाला था तो इसमें हमने 12 रखा था यहाँ पर, बाकी तो दोनों वैल्यू सेम होगी, सिर्फ यहाँ पर 12 ए एम यू, क्योंकि कार्बन के एटम का मास 12 ए एम यू था। अगर हम मैग्नीशियम का लें तो मैग्नीशियम के एटम का जो मास है वो है twenty four A M U. तो twenty four A M U एक मैग्नीशियम के एटम का मास है, यहाँ पर हम 24 रखेंगे और वन ग्राम जो है वो 24 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पर 24 ग्राम्स हो जाएंगे। तो एक मोल अगर हम मैग्नीशियम का लेते हैं तो उसके अंदर 24 ग्राम्स आते हैं। तो उसके बाद अगर इसके अंदर नंबर ऑफ़ एटम्स देखें तो फिर से same six point zero two into ten power twenty three number of atoms आ जाते हैं। मास तो हर बार जो है वो चेंज हो रहा है, जैसे कि कार्बन का वन मोल का मास ट्वेल्व था तो मैग्नीशियम के वन मोल का मास जो है वो ट्वेंटी फोर ग्राम्स हो गया, लेकिन नंबर ऑफ़ जो पार्टिकल्स हैं वो हमेशा सेम ही रह रहे हैं। ऐसा क्यों? वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो हमारे एटम्स हैं उनका मास डिफरेंस है। अगर हमारे पास कार्बन का जो एक एटम है वो छोटा होता है, उसका मास होता है बारह ए एम यू, जबकि मैग्नीशियम का एक एटम होता है उसका मास होता है twenty four A M U. तो अगर हम मिसाल के तौर पे कार्बन के एटम्स ले रहे हैं, इतने एटम्स अगर हम कार्बन के ले रहे हैं तो उसका 12 ग्राम हो रहा है, तो इतने एटम्स अगर हम उतने ही एटम मैग्नीशियम के लेंगे, क्योंकि मैग्नीशियम के एटम्स बड़े हैं तो उसका मास भी ज़्यादा होगा और 24 ग्राम्स होगा। तो इस तरह से साइंटिस्ट को एक अच्छा अच्छी एक वैल्यू मिल गई, मोल मिल गया। तो अब साइंटिस्ट जो है वो किसी भी स्पीशी का जो अगर उन्हें मास लेना है तो वो मोल्स में मास ले सकते हैं। तो अब हमें ये समझ में आ गया कि अगर हमारे पास यहाँ पर वाटर है तो वाटर का फार्मूला एच टू ओ है और इसका मास जो है वो अगर 18 है तो 18 ए एम यू एक वाटर के मॉलिक्यूल का मास है। अगर हमें एक वाटर का मोल लेंगे तो उसका जो मास होगा वो 18 ग्राम्स होगा। तो जो भी हम लें, एटम लें, मॉलिक्यूल लें या फिर कोई आयोनिक कंपाउंड ले लें, तो उसके अंदर हमारे पास जो एक मोल का जो मास होगा वो उसी एटम के जो ए एम यू में मास है उसका ग्राम्स को ग्राम्स में कर देंगे तो वही सेम मास होगा।
सपोज़ यहाँ पर कार्बन है तो कार्बन का एक एटम की जो मास है वो है बारह ए एम यू, तो एक मोल का मास है वो बारह ग्राम्स है। और इसके अंदर हमारे पास मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम के एक मोल का जो मास है वो चौबीस ग्राम है, तो एक एटम का मास भी चौबीस ए एम यू होगा। तो जब भी हमें आ, किसी भी एटम के अंदर जो मोल्स हैं, किसी भी एटम के अंदर जो उसका मास है, उसको अगर हमें मोल में कन्वर्ट करना है कि उसके अंदर मोल, उसके एक मोल का मास कितना होगा, तो वो मास सेम ही होगा, उसका जो एटॉमिक मास है वो सेम ही होगा, सिर्फ उसके अंदर हमें उसके अंदर ग्राम्स कर देना है। तो इसीलिए इसकी डेफिनेशन में ये था कि gram atomic mass, gram molecular mass या ग्राम फार्मूला मास, जिसके अंदर six point zero two into ten power twenty three atoms, molecules या फिर आयंस आते हैं। एक फार्मूला है यहाँ पर, एक आयोनिक कंपाउंड है, इसको देख लें, मैग्नीशियम क्लोराइड। तो इसके अंदर हमारे पास आ रहा है मैग्नीशियम और क्लोर, क्लोरीन आयन, दो आयन आ रहे हैं। इसको अगर हम तोड़ेंगे तो इसके अंदर दो आयन्स आ रहे हैं, एक है मैग्नीशियम आयन, एक है क्लोरीन आयन। मैग्नीशियम आयन ये हमारे पास इसका एक मोल है, जबकि क्लोरीन आयन के दो मोल हैं। तो ये इसके अंदर हमारे पास आयोनिक यूनिट्स कितने हैं, इसके अंदर हमारे पास अगर हमें पूछें कि एक मोल के अंदर कितने पार्टिकल्स आ रहे हैं, तो six point zero two into ten power twenty three particles इसके अंदर आए हैं, आयोनिक यूनिट्स आ रहे हैं। जबकि इसके अंदर हमें पूछा जाए कि मैग्नी इसके अंदर आयंस कितने आ रहे हैं, तो इसके अंदर आयंस आएंगे six point zero two into ten power twenty three ions magnesium के आयंस। और क्लोरीन के अंदर कितने आयंस आएंगे, क्लोरीन के आयन जिसके इसके अंदर आएंगे six point zero two into ten power twenty three chlorine के आयंस। लेकिन यहाँ पर क्लोरीन के दो मोल हैं, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू से और हमारा हो जाएगा twelve point zero four into ten power twenty three at chlorine के आयंस। तो ये सारे इस तरह से होंगे। तो एक मोल जब मैग्नीशियम क्लोराइड टूटता है तो उसके अंदर एक मोल मैग्नीशियम आयन और दो मोल क्लोरीन आयन मिलते हैं। और इसके अंदर हमारे पास six point zero two into ten power twenty three atoms होते हैं, जबकि इसके अंदर भी इतने ही आयंस होंगे और इसके अंदर भी इसके डबल आयंस होंगे, जितने मोल्स होंगे उतने ही आयंस बनते जाएंगे। तो क्योंकि एक मोल की value six point zero two into ten power twenty three है। उसके बाद आगे आते हैं, थोड़ा सा हमारे पास कुछ डेफिनेशन हैं, इनको देख लेते हैं। उसके बाद अगले नेक्स्ट वीडियो में हम क्या जो है इसकी कैलकुलेशंस करेंगे। तो सबसे पहले ये डेफिनेशन देख लें Avogadro's number की। ये जो नंबर हम पढ़ते आ रहे हैं six point zero two into ten power twenty three, ये हमारे पास एवोगेड्रो नंबर कहलाता है। तो इसकी डेफिनेशन ये है, number of particles present in one mole of any substance is called Avogadro number. तो एक मोल के अंदर जितने भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स आते हैं उसे हम एवोगेड्रो नंबर कहते हैं। तो हमें पता है कि एक मोल के अंदर six point zero two into ten power twenty three atoms आते हैं, तो ये हमारे पास एवोगेड्रो नंबर कहलाता है। उसके बाद मोलर मास की डेफिनेशन है, mass in grams of one mole of any substance is called molar mass. तो ग्राम्स के अंदर हम मास ले रहे हैं एक मोल का। किसी भी सब्सटेंस के एक मोल का जो हम मास ले रहे हैं ग्राम्स में, उसे हम मोलर मास कहते हैं। तो एक मोल का मास, जैसे कि हमने मैग्नीशियम का देखा, मैग्नीशियम के एक मोल का मास 24 ग्राम है, तो इसके अंदर हम कह सकते हैं कि मैग्नीशियम का जो मोलर मास है वो 24 ग्राम है, क्योंकि इसके एक मोल का मास है। तो इसको हमने ग्राम्स में भी शो किया हुआ है। तो ग्राम्स में जब शो करेंगे तो ऐसा मास, एक मोल का मास और उसको ग्राम्स में शो करें तो उसे हम मोलर मास कहते हैं। उसके बाद अगली डेफिनेशन हमारे पास है वॉल्यूम की, मोलर वॉल्यूम। तो एक मोल, एक आइडियल गैस, गैस का जो वॉल्यूम होता है वो S T P standard temperature pressure पे हम मेजर करते हैं। अब एस टी पी क्या है? स्टैंडर्ड टेम्परेचर। स्टैंडर्ड टेम्परेचर कौन सा है? Two hundred twenty, thirty, sorry, two hundred seventy three kelvin. ये हमारे पास स्टैंडर्ड टेम्परेचर कहलाता है और ये ज़ीरो से सेंटीग्रेड पर ही होता है। ये केल्विन स्केल में हम इसको 273 केल्विन कहते हैं और सेंटीग्रेड्स के अंदर ये ज़ीरो सेंटीग्रेड होता है। प्रेशर जहाँ पर वन ए टी एम हो तो उसे हम कहते हैं स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। अब स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे एक मोल का जो वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम कहलाएगा मोलर वॉल्यूम। तो एक मोल का वॉल्यूम, एक किसी भी गैस के एक मोल का जो वॉल्यूम है उसे हम मोलर वॉल्यूम कहते हैं। और यहाँ पर मोलर वॉल्यूम का जो है वो फार्मूला भी लिखा हुआ है और एक वैल्यू भी है जो मोलर वॉल्यूम की है। किसी भी आइडियल गैस का जो मोलर वॉल्यूम है वो है two two point four D M cube, twenty two point four D M cube. तो ये मोलर वॉल्यूम है और ये हर आइडियल गैस का वॉल्यूम होता है। अब मोलर वॉल्यूम का एक फार्मूला है, इसको देख लें, मोलर मास अपॉन डेंसिटी। किसी भी गैस का हमें मोलर मास लगाना है और उसकी डेंसिटी लगानी है तो हमें मिल जाएगा मोलर वॉल्यूम। तो इसको आगे हम कैलकुलेट भी करना सीखेंगे और इन सभी के फार्मूलाज हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उसके अंदर हम कैलकुलेशंस भी करेंगे, न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। तो उस वीडियो के लिए आप वेट कीजिएगा। Thank you so much.